नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? Welcome you all once again. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, B.sc पार्ट सेकंड के लिए हमने यूनिट सेकंड शुरू कर रखी है, जिसमें हम अल्कोहल चैप्टर को कंप्लीट कर रहे थे और लगभग कंप्लीट होने को है ये चैप्टर। बस हमारे क्या बचे हुए हैं, ट्रायोल्स बचे हुए हैं, जो कि एक या दो लेक्चर्स में कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद हम आपका अगला चैप्टर शुरू करेंगे जो कि है फिनॉल। ठीक है, तो देखते हैं हमने ट्राई क्या शुरू किया था, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल शुरू किया था लास्ट वीडियो में। उसमें हमने बताया था कि ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल क्या होते हैं, तो जिनमें क्या होते हैं, तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप होते हैं, ऐसे अल्कोहल्स को हम क्या कहते हैं, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल। और उसमें हमने बस कुछ आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर देखे थे कि उनको आईयूपीएसी नाम कैसे दिया जाता है। और उसमें हमने एक हमारे एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल देखा था जिसका नाम था ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल क्या था, ग्लिसरॉल। ये C H two O H, C H O H and C H two O H, इसका नाम है ग्लिसरॉल। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल है। ये ज़्यादातर चीज़ों में आपको देखने को मिलता है। इसका एक कॉमन नेम भी है जिससे आप जानते हो, आप सभी इसको डेली लाइफ में यूज़ भी करते हो काफ़ी। इसका नाम है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन नाम तो सुना होगा ना, इसी को बोला जाता है ग्लिसरॉल। तो इसका दूसरा नाम ग्लिसरीन भी है, तो ग्लिसरॉल को ग्लिसरीन भी बोलते हैं और ग्लिसरीन से तो आप सभी परिचित होंगे। तो हमने ये देखा था। अब हम देखने वाले हैं कि ग्लिसरॉल की प्रिपरेशन कैसे की जाती है, यानी बनाया कैसे जाता है ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल को। तो हम आज जो देखने वाले हैं वो ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल के बनाने की विधियां हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल बनाने की विधियां। यहाँ हम देखेंगे कि हम ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल का निर्माण किस प्रकार से करें, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल्स बनाने की विधियां। तो जो सबसे पहली विधि है वो है, जिसको आप सभी जानते भी होंगे, साबुनीकरण। साबुनीकरण जिसे बोलते हैं हम सेपोनिफिकेशन। सेपोनिफिकेशन या इसको सोपोनिफिकेशन भी बोलते हैं। ठीक है, सेपोनिफिकेशन क्या है भैया, सेपोनिफिकेशन क्या है, साबुनीकरण। अगर आपको याद हो, जब हम मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन देखी थी जिसका नाम था एस्टरीकरण। याद है, एस्टरीकरण, जिसमें एस्टर का निर्माण होता है। वहाँ क्या कर रहे थे हम, ये कर रहे थे ना कि एक कार्बोक्सिलिक अम्ल होगा, इसकी रिएक्शन किससे कराएंगे, अल्कोहल से कराते हैं। मान लो ये ले लिया मीथेनॉल, किसकी प्रेजेंस में, इस तरह से लिखा था, एसिड की प्रेजेंस में कराते हैं। तो क्या होता है, यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकल कर वाटर बाहर निकल जाता है और क्या बना लेता है, ये बना लेता है R C double bond O O C H three ये बन गया। और इसी को हम क्या कहते हैं? एस्टर कहते हैं। ठीक है, ये रिएक्शन पढ़ी थी आपने मोनोहाइड्रिक Alcohols में, मैंने पढ़ाई थी। तो ये क्या बन गया? एस्टर बन गया। और ये बताया था कि ये अम्ल क्यों यूज़ किया जाता है, ताकि ये जो रिएक्शन है फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो, आगे की तरफ हो, एस्टर का निर्माण ज़्यादातर हो, क्योंकि ये जो रिएक्शन होती है रिवर्सिबल होती है, उत्क्रमणीय, यानी एस्टर बनेगा और एस्टर से वापस अल्कोहल और क्या बन जाएंगे, एसिड बन जाएंगे। तो ये जो फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होती है जहाँ एस्टर का निर्माण होता है उसे बोलते हैं एस्टरीकरण। और इसकी जो बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होती है, यानी कि एस्टर से वापस एसिड और अल्कोहल का बनना, ये जो रिएक्शन होती है इसी को बोला जाता है साबुनीकरण। यानी कि एस्टेरिफिकेशन का उल्टा जो रिएक्शन होता है, अपोजिट रिएक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में, उसको हम क्या बोलते हैं? साबुनीकरण, सेपोनिफिकेशन रिएक्शन। तो ये कैसे होगी वो हम देखते हैं। साबुनीकरण करना है हमें, कैसे करेंगे देखते हैं। तो इसमें होता क्या है कि जो हमारे वसा या तेल हैं, उनको, जो वसा या तेल होते हैं वो क्या होते हैं एक्चुअल में, अगर आपको पता हो, कभी आपने ट्वेल्थ में पढ़ा हो, जितने भी हमारे फैट्स एंड ऑयल्स होते हैं, वसा और तेल, वो क्या होते हैं? ग्लिसरॉल के व्युत्पन्न होते हैं। ये जो हमारा अल्कोहल था, tri hydric alcohol glycerol, इसी के व्युत्पन्न होते हैं, या कह लो ट्राई एस्टर होते हैं ग्लिसरॉल के। तो वही हमें करना है। तो क्या करना है, यहाँ से लिखो, वसा या तेल क्या होते हैं? वसा या तेल क्या होते हैं? व्युत्पन्न होते हैं किसके? अल्कोहल के। कैसे अल्कोहल के क्या होते हैं? वसा या तेल क्या होते हैं? ग्लिसरॉल के साथ, ग्लिसरॉल के साथ बने हुए ट्राई एस्टर, दिख रहा है ना उधर, हाँ, ट्राई एस्टर होते हैं, ठीक है। और जब इन्हीं ट्राई एस्टर की रिएक्शन, तो जब ट्राई, या ऐसे लिखें ट्राइग्लिसराइड की अभिक्रिया, ट्राइग्लिसराइड्स की अभिक्रिया जब किसके साथ, क्षार, क्या लेंगे हम, क्षार लेंगे, क्षार की जगह हम वाटर भी ले सकते हैं। तो कि ट्राइग्लिसराइड्स की अभिक्रिया जब क्षार से कराते हैं, कराते हैं तो, तो ये जो रिएक्शन है कई बार पढ़ी हुई है आप लोगों ने, कई बार मैंने रिएक्शंस में कराई होगी कि जहाँ पर एस्टर बन रहा होगा उसकी रिएक्शन NaOH से और H2O से करा देती हूँ, यानी कि जलीय क्षार से या अम्लीय माध्यम में भी कराती हूँ, तो इसको बोलते हैं जल अपघटन, एस्टर का जल अपघटन। तो ये जो बैकवर्ड रिएक्शन होगी सेपोनिफिकेशन, ये एक्चुअल में क्या है, जल अपघटन है, किसका, एस्टर का। तो किसके द्वारा, तो जल अपघटन द्वारा क्या प्राप्त होता है, ग्लिसरॉल प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं हम? इस अभिक्रिया को साबुनीकरण, सेपोनिफिकेशन कहते हैं। साबुनीकरण क्यों? क्योंकि इस अभिक्रिया में जो बनता है वो साबुन बनता है। ठीक है, कैसे बनेगा वो हम देखेंगे। यहाँ पर हमको क्या करना है, जो हमारे एस्टर होंगे, जो ट्राइग्लिसराइड्स होंगे, उनका क्या कराना है, जल अपघटन कराना है। किसके साथ? क्षार के साथ भी करा सकते हैं हम, अम्लीय माध्यम में भी करा सकते हैं। हम क्षार ले रहे हैं तो क्या करना है, जल अपघटन कराना है। तो हमने ये लिया है, ये है हमारे पास C double bond O, C double bond O R, C H O C double bond O R, C H two O C double bond O R. R कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है, क्योंकि जो हमारी तेल और वसा होती हैं उनमें जो आर ग्रुप होता है वो क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, वो भी कैसे लॉन्ग चेन वाले, जिनमें बहुत लंबी लंबी कार्बन श्रृंखला होती है, ऐसे हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। ठीक है, तो मैं इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रही हूँ, क्षार ले रही हूँ एन ए ओ एच। जब यहाँ पर तीन एस्टर के मॉलिक्यूल हैं तो क्षार के भी कितने मोल लेने पड़ेंगे हमको, तीन मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे, थ्री मोल्स लेने पड़ेंगे। और यहाँ पर क्या होगा, क्या होगा, यहाँ पर जल अपघटन होगा, यहाँ पर जल अपघटन होगा और जल अपघटन के द्वारा क्या बनेगा हमारे पास, क्या बनेगा हमारे पास, प्राप्त होगा ग्लिसरॉल। कैसे होगा ये रिएक्शन वो अभी हम देखते हैं। तो हमें फाइनली क्या मिल जाएगा, C H two O H, C H O H और नीचे C H two O H plus क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा R C double bond O, R C double bond O H. क्या मिलेगा, R C double bond O H. यहाँ एच ना लेकर के हम यहाँ पर लिख सकते हैं, क्या मिलेगा, सोडियम भी है तो O minus N A plus. यही क्या कहलाता है, यही साबुन है हमारा, R C O O minus N A plus. ये जो सोडियम साल्ट बना है इसी को हम क्या कहते हैं, साबुन। ये सोडियम सॉल्ट बना है हमारा, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, ये साबुन का काम करता है। तो ये क्या है, सोडियम लवण है उच्च वसा का, जिसे हम साबुन बोलते हैं। इसी के आधार पर इसका जो रिएक्शन का जो नाम है वो क्या है, साबुनीकरण है। और इस रिएक्शन में हमारा जो ग्लिसरॉल है, ये क्या प्राप्त हुआ हमें, हमारा ग्लिसरॉल बाई प्रोडक्ट के रूप में प्राप्त होता है। बाई प्रोडक्ट मतलब सह उत्पाद। मेन रिएक्शन तो ये था साबुन बनाना, इसमें सह उत्पाद के रूप में हमें कौन प्राप्त हो रहा है, ग्लिसरॉल प्राप्त हो रहा है। यानी कि ये जो रिएक्शन है इससे ग्लिसरॉल बहुत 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 हाई अमाउंट में प्राप्त नहीं होता, क्योंकि यहाँ तो बाई प्रोडक्ट बन रहा है। ये रिएक्शन होगी कैसे, मैकेनिज्म देख लेते हैं। तो ये है हमारे पास C H two O C double bond O R, C double bond O R C H two O C double bond O R तो एक N A O H molecule के साथ रिएक्शन कराएँगे, ठीक है? बाकी का स्टेप्स आप खुद कर सकते हैं। क्या होगा? हम जानते हैं ये क्या है? कार्बोनिल ग्रुप है। यहाँ पर ऑक्सीजन डेल्टा नेगेटिव और ये कार्बन कैसा होगा? डेल्टा पॉजिटिव, क्योंकि ऑक्सीजन क्या करेगा? इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ़ खींचेगा, पाई इलेक्ट्रॉनों को। तो क्या होगा यहाँ से? यहाँ पर हमारे पास क्या है? ओ OH माइनस है तो ओ एच माइनस आएगा, इस कार्बन पर अटैक करेगा। ओ एच माइनस आया, इस कार्बन पर अटैक किया तो क्या होगा? जैसे पहले ये बॉन्ड क्या करेगा? ऊपर जाएगा, यानी ऑक्सीजन के ऊपर जाएगा। ये बॉन्ड जैसे ही कार्बन पर अटैक किया, ये बॉन्ड टूटकर ऑक्सीजन पर गया, ओ माइनस बनाया। फिर ये बॉन्ड क्या करेगा? ओ माइनस चार्ज क्या होगा? वापस नीचे आएगा, डबल बॉन्ड बनाएगा और ये वाला जो बॉन्ड है ये टूट जाएगा। ये वाला जो बॉन्ड है वो टूट जाएगा। तो क्या बनेगा? ये बनेगा C H two O minus, ठीक है, C H two O minus, बाकी का क्या है? C H O C double bond O R, C H two O C double bond O R, ठीक है। और बा, बाहर क्या निकला हमारे पास? बाहर निकला हमारे पास, बाहर निकला हमारे पास R C double bond O O H, ये बाहर निकला एसिड। क्या है ये? एसिड बाहर निकला है। यहाँ पर हमारे पास क्या है? ओ माइनस, तो यहाँ से क्या ले लेगा ये? एच प्लस को ले लेगा, और एच प्लस ले लेगा तो ये बनेगा क्या? ये बन जाएगा, ये बन जाएगा C H two O H, यहाँ पर C H O C double bond O R, और यहाँ पर फिर से C H two O C double bond O R, और बाहर क्या निकला? बाहर निकला हमारे पास R C O O minus, और इसको कौन स्टेबलाइज करेगा? एन ए प्लस। तो इस तरह से ये रिएक्शन हम कराएँगे। कई स्टेप आगे के स्टेप्स में सेम मैकेनिज्म इसी तरह से जाएगा, आगे रिएक्शन होगी और फाइनली हमको क्या प्राप्त हो जाएगा? फाइनली हमको प्राप्त हो जाता है हमारा C H two O H, C H O H, और नीचे है हमारे पास C H two O S glycerol. और प्लस हमको क्या मिलते हैं? हमको मिलता है R C O O minus N A plus कितने? थ्री मॉलिक्यूल्स। तो इस तरह से ही रिएक्शन होगी। जैसे इस कार्बन पर अटैक हुआ है, जैसे इस कार्बन पर OH का फॉर्मेशन हुआ पहले कार्बन पर, उसी तरह दूसरे कार्बन पर भी होगा, उसी तरह तीसरे कार्बन पर भी होगा। तो एक स्टेप मैंने आपको दिखा दिया, बाकी के स्टेप भी इसी तरह से होंगे और तीनों कार्बन पर अटैक होगा OH माइनस का, और क्या फॉर्मेशन होगी हमारी? ग्लिसरॉल की फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक है, तो ये थी हमारी पहली विधि, जल्दी से नोट कीजिए। आगे चलते हैं, दूसरी विधि देखते हैं। चलते हैं आगे, इसे मिटा देती हूँ।
ठीक है, दूसरी विधि है हमारी, पहली विधि तो साबुनीकरण से हम ग्लिसरॉल बना सकते हैं, दूसरी विधि है हमारी प्रोपिलीन से। किससे? प्रोपिलीन से बनाएंगे हम, प्रोपिलीन से निर्माण। और ये जो विधि है जिसमें हम प्रोपिलीन का यूज़ करते हैं ये औद्योगिक स्तर पर यूज़ की जाती है, यानी कि जब हमें ग्लिसरॉल का फॉर्मेशन औद्योगिक स्तर पर करना हो, लार्ज स्केल पर ग्लिसरॉल बनाना हो, तो हम इस विधि का यूज़ करते हैं। तो इस विधि में क्या होता है देखते हैं। तो इस विधि में हम क्या करते हैं कि प्रोपिलीन की रिएक्शन कराते हैं किसके साथ, यहाँ पर हम लिख सकते हैं औद्योगिक स्तर पर ग्लिसरॉल का निर्माण होता है। ठीक है, प्रोपिलीन का क्या कराएंगे हम, रिएक्शन कराएंगे, क्लोरीनीकरण कराएंगे। एक्चुअली हम प्रोपिलीन का क्या कराने वाले हैं, क्लोरीनीकरण कराने वाले हैं। तो देखते हैं कि ये रिएक्शन कैसे होती है। तो ये है हमारे पास प्रोपिलीन है, C S three C H double bond C H two है ये हमारे पास। तो हम क्या कराएंगे यहाँ पर, सी एल टू से इसकी रिएक्शन कराएंगे वेरी हाई टेम्परेचर पर। यहाँ पर जो टेम्परेचर रखा जाएगा वो वेरी हाई होगा, लगभग 773 केल्विन में रखेंगे। ठीक है, और यहाँ से बाहर क्या निकलेगा अभी देख लेते हैं। ये रिएक्शन आपने कई बार पढ़ी होगी, फर्स्ट ईयर से आए हो ना आप, सेकंड ईयर में फर्स्ट ईयर पढ़ के आए हो ना, और फर्स्ट ईयर में आपने इस तरह की रिएक्शंस देखी होंगी, वहाँ आपने पढ़ा होगा कि एल्कीन का जब रिएक्शन कराते हैं क्लोरीन से तो वहाँ पर क्या होता है, जो अल्फा कार्बन होता है, कौन सा कार्बन, अल्फा कार्बन, तो अल्फा कार्बन पर क्लोरीनीकरण की अभिक्रिया होती है। अल्फा कार्बन मतलब ये डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो ये है हमारा अल्फा कार्बन, तो यहाँ पर क्या होगी, क्लोरीनीकरण की अभिक्रिया होगी। ये जो सी एल टू है, ये जो हमारा सी एल टू है क्लोरीन, ये किसका कार्य करता है, ऑक्सीकारक का कार्य करता है, लेकिन ये बहुत प्रबल ऑक्सीकारक नहीं है। कैसा ऑक्सीकारक है, दुर्बल ऑक्सीकारक है। और किस पर ऑक्सीकरण करता है ये, अल्फा कार्बन पर, क्योंकि ये दुर्बल है तो इस पर अटैक नहीं कर सकता, इसका ऑक्सीकरण नहीं कर सकता, यानी डबल बॉन्ड का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि ये प्रबल ऑक्सीकारक नहीं है, ये दुर्बल ऑक्सीकारक है। तो क्या करता है, अल्फा पोजीशन पर क्लोरीनीकरण करता है। फर्स्ट ईयर में आपको याद होगा, अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो आपको याद आ रहा होगा रिएक्शन कि क्या होता है। यहाँ पर अल्फा कार्बन पर क्लोरीनीकरण की अभिक्रिया होती है, उसका ऑक्सीडेशन कराता है ये। तो क्या होगा यहाँ पर, यहाँ से क्या होगा, इस वाले कार्बन से एक हाइड्रोजन बाहर निकलेगा और यहाँ से सी एल माइनस बाहर निकलेगा, तो दोनों मिलकर क्या बाहर निकाल लेंगे, एच सी एल। तो एच सी एल जो होगा वो बाहर निकल जाएगा और आपको प्राप्त होगा ये।
C H two C H C L C H double bond C H two. क्या है ये? ये वाला जो ग्रुप है इसको बोलते हैं हम एलाइल। ये जो ग्रुप है इसको क्या बोलते हैं हम? एलाइल ग्रुप बोलते हैं। तो ये क्या बन गया हमारे पास? ये बन गया एलाइल क्लोराइड। क्या बना है हमारे पास? एलाइल क्लोराइड बना है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये क्या करता है, अल्फा पोजीशन पर हेलोजिनेशन करता है, यानी हेलोजन को जोड़ता है कहाँ पर, अल्फा पोजीशन पर। और ये जो रिएक्शंस होती हैं इनके लिए हमें बहुत हाई टेम्परेचर की जरूरत होती है, आपने पढ़ा होगा फर्स्ट ईयर में, बहुत पढ़ा होगा, कई बार रिएक्शंस की होगी ऐसी, ठीक है। फिर क्या होगा यहाँ पर, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे एक्वस एन ए ओ एच से, या फिर हम aqueous N A two C O three sodium bicarbonate का भी यूज कर सकते हैं। तो एक्वस एन ए ओ एच या aqueous N A two C O three. और ये भी मैं कई बार बता चुकी हूँ कि जब एन ए ओ एच का एक्वस विलयन लिया जाता है, जब एक्वस विलयन यानी जलीय विलयन लिया जाता है एन ए ओ एच का, तो यहाँ से क्या बनता है, तो यहाँ से ये जो ओ एच माइनस है ये किसका कार्य करता है, न्यूक्लियोफाइल का कार्य करता है। किसका, न्यूक्लियोफाइल की तरह, यानी कि नाभिक स्नेही की तरह कार्य करता है। और नाभिक स्नेही होगा तो किस पर अटैक करेगा, कार्बन पर अटैक करेगा, और क्या बाहर निकाल देगा यहाँ से, क्लोरीन बाहर निकाल देगा। तो ये जो ओ एच माइनस है ये जाकर अटैक करेगा कार्बन पर, और क्लोरीन जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ से बाहर क्या निकला, एन ए सी एल, सोडियम और क्लोरीन मिलकर क्या बना लेंगे, एन ए सी एल बाहर निकला और ओ एच इससे जुड़ जाएगा। ये क्या बन गया, C H two O H C H double bond C H two. ये एलाइल क्लोराइड था, अभी भी एलाइल ग्रुप है, तो ये क्या बन गया हमारे पास, ये बन गया एलाइल एल्कोहल। क्या बना है, एलाइल एल्कोहल बना है। अब आगे क्या होगा, रिएक्शन होगी आगे दोबारा कैसे करेंगे, आगे किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, अभी हमारे पास एलाइल एल्कोहल बन गया, तो हम आगे इसका रिएक्शन कराएंगे हाइपोक्लोरस अम्ल के साथ। किसके साथ कराएंगे, हाइपोक्लोरस अम्ल, H O C L, H O C L. What is this, it is hypochlorous अम्ल। हाइपोक्लोरस अम्ल क्या करता है, यहां से ये टूटेगा, ब्रेक होगा, किसमें, ओ एच माइनस और सी एल प्लस में, ठीक है। क्या होगा, ये ब्रेक होगा, हाइपोक्लोरस अम्ल जो है वो ब्रेक होगा किसमें, ओ एच माइनस और सी एल प्लस में, ठीक है। यहाँ से एक ओ एच माइनस और एक प्लस, और हमारे पास है एल्कीन, ठीक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं क्या है हमारे पास, एक एल्कीन है और एक ऐसी स्पीसीज है जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों उपस्थित हैं। तो यहाँ पर क्या होता है आप जानते ही हैं, क्या होगा आगे, क्या होगा बताइए जल्दी से। एडिशन होगा किसका, नेगेटिव स्पीसीज और पॉजिटिव स्पीसीज का। आपने कई बार की हुए हैं ये रिएक्शन, आपको पता होना चाहिए। तो क्या होगा यहाँ पर, कैसे रिएक्शन होगा, ये रिएक्शन होगा ऐसे, ये वाला जो पाई बॉन्ड है ऐसे बनाऊं साफ से, ये वाला जो पाई बॉन्ड है ये ब्रेक होगा, ओ एच माइनस और सी एल प्लस में वो ब्रेक हुआ, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक होकर यहाँ जाएगा, जैसे ही इस कार्बन पर जाएगा इस कार्बन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। जैसे ही ये इस कार्बन पर जाएगा इस कार्बन पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और नेगेटिव चार्ज किस पर अटैक करेगा, पॉजिटिव चार्ज पर। तो ये क्या बना लेगा, C H two O H, और ये आ जाएगा सी एच, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आया, क्लोरीन के साथ इसने बॉन्ड बना लिया। और इस कार्बन से बॉन्ड टूटा है तो यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो इस कार्बन पर तो आया नेगेटिव चार्ज, इसने क्लोरीन के साथ रिएक्ट किया, क्या बना लिया, सी एच सी एल। और यहाँ से बॉन्ड टूटा है इस कार्बन से तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो इस पर कौन अटैक करेगा, ओ एच माइनस। तो ओ एच माइनस ने इस पर अटैक किया तो ये क्या बन गया, C H two O H. ठीक है, ये बना। आगे क्या होगा, दिख तो रहा है ना आप लोगों को, अब दिख रहा होगा, <coughs> सॉरी। अब आगे क्या होगा, ये बना हमारे पास, क्या बना ये हमारे पास, ये हमारे पास बना, हमने मॉलिक्यूल क्या लिया था, इसको हम बोल सकते हैं ये क्या है, इसका नाम है बीटा क्लोरो हाइड्रिन ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल जैसा ही है, बस एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप की कमी है, उसकी जगह पर क्या है, एक क्लोरीन ग्रुप है, तो इसका नाम क्या है, बीटा मोनोक्लोरोहाइड्रिन ग्लिसरॉल। या फिर पूरा लिख लो, ऐसे लिखो, ग्लिसरॉल बीटा, एक ही क्लोरीन है इसलिए मोनो क्लोरो और हाइड्रिन। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये बनाए हमारे पास C H two O H, C H C L और यहाँ पर है हमारे पास C H two O H. यहाँ पर एक क्लोरीन ग्रुप है, फिर से हम इसकी रिएक्शन किससे करा देंगे, एक्वस एन ए ओ एच के साथ या फिर aqueous N A two C O three के साथ। यहाँ से क्या मिलेगा हमको, ओ एच माइनस मिलेगा, और ओ एच माइनस क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल, जाएगा इस कार्बन पर अटैक करेगा और सी एल बाहर हो जाएगा, तो बाहर क्या निकलेगा, एन ए सी एल, और हमें मिल जाएगा C H two O H, C H O H और यहाँ पर C H two O H. क्या है ये हमारा, यही है हमारा ग्लिसरॉल। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ग्लिसरॉल का फॉर्मेशन होता है औद्योगिक स्तर पर, बड़े स्तर पर। जब हम औद्योगिक स्तर पर, यानी जब हमें क्या कहते हैं ग्लिसरीन को तो आप जानते हैं कितना यूज़ है, कितना सार, कितना जगह पर यूज़ आता है, जितने भी आपके कॉस्मेटिक्स है और जो ऑयल्स एंड फैट्स हैं वो बनाने में ग्लिसरॉल का तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो ग्लिसरॉल का उत्पादन भी औद्योगिक स्तर पर किया जाता है और इस विधि से किया जाता है। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं।
हो गया, आगे चलते हैं, तीसरी विधि देखते हैं। तीसरी विधि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बट देखते हैं। उसमें अभी हम किसका यूज़ करेंगे, प्रोपिलीन का यूज़ करेंगे। ये भी प्रोपिलीन से निर्माण की एक सेकंड ऑप्शन कह सकते हो। तो क्या किया जाता है, यहाँ पर भी हम प्रोपिलीन का यूज़ करेंगे, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, प्रोपिलीन का यूज़ करेंगे। तो हम कह सकते हैं वो ए था तो ये बी पार्ट है प्रोपिलीन का, प्रोपिलीन से ही फॉर्मेशन होगी, ये बी पार्ट है। तो ये है हमारे पास प्रोपिलीन। क्या कराते हैं हम, प्रोपिलीन का ऑक्सीकरण कराते हैं। वहाँ पर भी हमने क्या कराया था, प्रोपिलीन का ऑक्सीकरण कराया था, लेकिन किससे, वहाँ पर कौन लिया था, हेलोजन लिया था। पहली विधि में हमने कौन लिए थे, हेलोजन लिए थे। और हेलोजन क्या होते हैं, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, यानी कि वो दुर्बल ऑक्सीकारक होते हैं, इतना ज़्यादा इनका ऑक्सीकारक प्रभाव नहीं होता है, तो इतना जल्दी ऑक्सीडाइज नहीं कर सकते। तो लेकिन ये जो लिया है हमने, अब जो हम लेने वाले हैं वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। तो क्या करते हैं हम यहाँ पर ओ टू डाई ऑक्सीजन लेते हैं, ओ टू को लिया है यहाँ पर हमने ऑक्सीकारक के रूप में, और यहाँ पर हमारा उत्प्रेरक लिया जाता है सी यू टू ओ. कौन सा, सी यू टू ओ. और यहाँ पर टेम्परेचर रखा जाता है 637 केल्विन, यानी हाई टेम्परेचर। तो ये कौन सी रिएक्शन है, आप लोगों ने अगर कभी नाम सुना हो, हाइड्रोफॉर्माइलेशन रिएक्शन है, या इसको ऑक्सो प्रोसेस भी बोलते हैं, वेकर प्रोसेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, यही वेकर, वेकर प्रोसेस है। वेकर प्रोसेस में क्या होता है, जो एल्कीन होती हैं, सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होती हैं, ये आपने पढ़ा होगा शायद ये रिएक्शंस, या नहीं आपने अभी नहीं पढ़े, थर्ड ईयर में जाकर पढ़ोगे, ठीक है। जब वहाँ पर आप पढ़ोगे ना कार्ब धात्विक की होगी, तो वहाँ जाकर आप पढ़ोगे कि क्या होता है वेकर प्रोसेस। तो वेकर प्रोसेस में क्या होता है, जो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन है और किसी उत्प्रेरक, ये तो उत्प्रेरक का काम करता है और सह उत्प्रेरक रहता है, तो उसमें क्या करता है, ऑक्सीजन जाकर इंजर्ट कर जाता है। और यहाँ पर ये जो एल्कीन है, एल्कीन से क्या बन जाता है, एल्कीन से बन जाता है हमारे पास एल्डिहाइड। क्या बन जाएगा, एल्कीन से एल्डिहाइड। तो इसको ऑक्सो प्रोसेस भी बोलते हैं, हाइड्रोफॉर्माइलेशन भी बोलते हैं। तो क्या बन जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर बन जाएगा एल्डिहाइड। तो क्या होगा यहाँ पर, ऑक्सीडेशन हो जाएगा और इस तरह से, ठीक है, ये बन जाएगा एल्डिहाइड। यहाँ पर ऑक्सीडेशन हुआ, ठीक है। तो कौन से उत्प्रेरक की उपस्थिति में, सी यू टू ओ की उपस्थिति में, और ये रिएक्शन होता है वेरी हाई टेम्परेचर पर, ठीक है। अब हमारे पास क्या बन गया, एल्डिहाइड बन गया, सी एच ओ ग्रुप बन गया। मैं इसको ऐसे लिख दूं, C double bond O H. मैंने इसकी रिएक्शन किससे कराई, एच टू के साथ एन आई उत्प्रेरक की उपस्थिति में। और ये रिएक्शन तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो आप। कौन सी रिएक्शन है, हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया है, है ना। इसमें क्या होता है, रिडक्शन होता है, अपचयन के काम में आती है। जब हम हाइड्रोजन की रिएक्शन किसी मेटल उत्प्रेरक की उपस्थिति में कराते हैं तो क्या होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ेगा, यानी कि इस कार्बोनिल ग्रुप का हाइड्रो, आ, क्या हो जाएगा, अपचयन हो जाएगा।
लेकिन यहाँ पर एल्कीन का अपचयन नहीं होगा, सिलेक्टिव अपचयन होगा, वो भी किसका, हाइड्रोक्सिल ग्रुप का। जब एल्कीन भी उपस्थित है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी उपस्थित है, लेकिन अपचयन किसका होगा, केवल हाइड्रोक्सिल ग्रुप का, सिलेक्टिव, दोनों का अपचयन एक साथ नहीं होगा। तो ये बनेगा हमारे पास C H two double bond C H, और इसका अपचयन होगा तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H two O H. क्या बन गया हमारे पास, सी एच टू ओ एच। वापस हमारे पास क्या बन गया, अल्कोहल बन गया। कौन सा अल्कोहल है, एलाइल अल्कोहल है ये। अभी हमने पिछले रिएक्शन में भी बनाया था, क्या बनाया ये, एलाइल अल्कोहल है। जब मैं इस एलाइल अल्कोहल की अभिक्रिया किससे कराऊंगी, H two O two, hydrogen peroxide. क्या है ये, हाइड्रोजन पर ऑक्साइड। क्या है, <coughs> सॉरी <coughs> गला खराब है मेरा। एच टू ओ टू है, एच टू ओ टू से क्या मिलेंगे हमें, दो ओ एच मॉलिक्यूल मिलेंगे। ये होता है ना H two O two, peroxide bond टूटेगा, यहाँ से क्या मिलेंगे, दो ओ एच मॉलिक्यूल मिलेंगे। तो ये क्या करेंगे, ये जाकर जुड़ जाएंगे एल्कीन पर, और फाइनली हमको क्या मिल जाएगा, C H two O H, C H O H, और ये बन गया C H two O H. क्या बना हमारे पास, ग्लिसरॉल। ठीक है, तो इस तरह से प्रोपिलीन से इस विधि द्वारा भी ग्लिसरॉल का निर्माण होता है। ठीक है, एक लास्ट विधि बनाने की, वो क्या है, उसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा ग्लूकोज है, ग्लूकोज का फर्मेंटेशन करते हैं, किण्वन करते हैं। तो अगली जो विधि है वो है ग्लूकोज का, ग्लूकोज के किण्वन द्वारा, फर्मेंटेशन द्वारा। जब हम ग्लूकोज का फर्मेंटेशन करते हैं, आपको पता होगा अल्कोहल का बहुत निर्माण किया जाता है, वो भी किससे किया जाता है, ग्लूकोज से किया जाता है, स्टार्च से किया जाता है, और उनका फर्मेंटेशन कराया जाता है। फर्मेंटेशन मतलब उनका किण्वन कराया जाता है, उनको क्या बोलूँ मैं अब आपको, सड़ाया जाता है। सड़ने वाला प्रोसेस जो होता है उसमें क्या होता है, इनका फिर जो अल्कोहल होता है, जो हमारे जैसे भी आपने देखा होगा ना, आलू से बनती है शराब, बियर से, आ, क्या कहते हैं, गेहूं से, अंगूर से, पता नहीं किस किस चीज़ से हम शराब बनाते हैं, वो किससे की जाती है, किण्वन द्वारा ही तो बनती है। तो यहाँ पर हम ग्लिसरॉल का निर्माण भी कर सकते हैं किण्वन द्वारा। किससे करेंगे, ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six. ठीक है, इसका हम क्या लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन लेंगे, यानी कि जलीय विलयन लेंगे। तो जब ग्लूकोज, यहाँ पर लिख दूं, ग्लूकोज के जलीय विलयन के या विलयन में ईस्ट मिलाकर उसका किण्वन कराया जाता है, फर्मेंटेशन कराया जाता है, जिससे किसका निर्माण होता है, जिससे ग्लिसरॉल का निर्माण होता है। कैसे होगा ये देख लेते हैं भाई। ये है हमारे पास C six H twelve O six. क्या मिला देंगे हम? ईस्ट मिला देंगे, ईस्ट खमीर। ईस्ट में दो एंजाइम होते हैं, पढ़ा हो अगर आपने कभी, एक जाइमेज और एक इन्वर्टेज। तो इसके जो दो एंजाइम्स हैं, जाइमेज और इन्वर्टेज, बारी बारी इस पर रिएक्शन करते हैं और फाइनली हमको हमारा क्या मिलता है, एक तो मिलता है हमको हमारा ग्लिसरॉल, एक मिलता है हमारा C H three C H O acetaldehyde. क्या मिलता है? एसीटैल्डिहाइड प्लस हमारी सी ओ टू गैस मिलती है। एंट्रोपिकली फेवर करने के लिए क्या मिलती है? सी ओ टू गैस। ये जो रिएक्शन होता है, ये फर्मेंटेशन का अभिक्रिया जो होती है, इसमें काफ़ी टाइम लगता है, कई दिनों तक चलती है ये अभिक्रिया, अगर आपने पढ़ी हो तो इस तरह से हम इससे भी हम ग्लिसरॉल का निर्माण कर सकते हैं। तो जल्दी से नोट कीजिए, ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे ग्लिसरॉल के रासायनिक और भौतिक गुण क्या होते हैं। ग्लिसरॉल भाई क्या है, कैसा है, कैसी अभिक्रियाएं देगा, वो सभी देखते हैं। अब हम देखेंगे ग्लिसरॉल के गुण, कौन से गुण, भौतिक गुण देखेंगे सबसे पहले। ग्लिसरॉल बनाया ना हमने, यही हमारा एक इंपॉर्टेंट tri hydric alcohol है। तो ग्लिसरॉल के भौतिक गुण क्या क्या है वो देखते हैं हम। ग्लिसरॉल के भौतिक गुण क्या है, तो पहला तो ये कैसा होता है, कभी आप लोगों ने ग्लिसरीन को देखा हो तो क्या उसमें कोई कलर होता है क्या? ग्लिसरीन तो बहुत देखी होगी ना, क्या कलर होता है क्या? नहीं होता। कैसी होती है? कलरलेस होती है। क्या उसमें कोई खुशबू आती है, कोई स्मेल आती है क्या? नहीं, उसमें ओडरलेस होती है, वो खुशबू भी नहीं होती। तो ये क्या बोलेंगे हम, ये कैसा होता है? ये रंगहीन है। इसके अलावा ये कैसा है? गंधहीन है। और कैसा है? आर्द्रताग्राही है, आर्द्रता ग्राही द्रव है। क्या है? लिक्विड है। कैसा? आर्द्रताग्राही, या कह लें तेलीय द्रव है, ऑयली लिक्विड है, आर्द्रताग्राही। आर्द्रताग्राही मतलब क्या करता है, ये आसपास के एनवायरनमेंट में जो मॉइस्चर होता है, जो नमी होती है, जो ह्यूमिडिटी होती है, उसको क्या कर लेता है, सोख लेता है। आर्द्रताग्राही यानी आर्द्रता को ग्रहण करने वाला, आर्द्रता मतलब जो ह्यूमिडिटी है आपके चारों तरफ, जो मॉइस्चर है उसको सोखने वाला होता है। तो ये आर्द्रताग्राही लिक्विड है, इसीलिए तो आप लोगों ने देखा होगा ना, सर्दियों में लोग ग्लिसरीन लगाते हैं बॉडी पर, बहुत लगाते होंगे लोग, काफ़ी लोगों को लगाते हुए देखा होगा। क्यों लगाते हैं? क्योंकि ये ग्लिसरीन क्या है? आर्द्रताग्राही होता है, यानी आर्द्रता। तो जो आपकी बॉडी है, आपने देखा होगा ना सर्दियों में आपकी त्वचा खुश्क हो जाती, मतलब बहुत शुष्क हो जाती है, ड्राई हो जाती है, तो वाइट वाइट सी हो जाती है ना। तो क्या होता है, त्वचा से मॉइस्चर चला जाता है, नमी चली जाती है। तो ग्लिसरीन क्यों लगाते हैं? क्योंकि ग्लिसरीन क्या होती है, आर्द्रताग्राही होती है। तो आसपास के वातावरण से आर्द्रता को ग्रहण करके रखती है और आपकी बॉडी में मॉइस्चर को बनाए रखती है, इसलिए आपके हाथ पैर फटते नहीं है। इसलिए हम सर्दियों में क्या करते हैं, ग्लिसरीन लगाते हैं। क्यों? क्योंकि एक आर्द्रताग्राही क्या है, द्रव है, आर्द्रताग्राही द्रव है, ठीक है। दूसरा क्या है, क्योंकि हम जानते हैं ग्लिसरॉल में तीन तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं। कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं? OH समूह कितने? तीन। इसीलिए ये क्या है, यह जल, जल तथा किसमें, एथिल एल्कोहल में अत्यधिक विलेय है, बहुत जल्दी घुल जाता है तीन तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से। तो विलेय है किसमें, अल्कोहल में घोले हम यहाँ, तो इथाइल अल्कोहल में घोलें या जल में घोलें, ये तुरंत घुल जाएगा, बहुत फास्ट घुलता है, अत्यधिक विलेय होता है तीन तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से, ठीक है। लेकिन अगर हम कोई अध्रुवीय विलायक ले लें, जैसे बेंजीन ले लें, तो उनमें ये घुलेगा नहीं। बेंजीन लें, ईथर लें, अध्रुवीय विलायक लेंगे, उनमें ये नहीं घुलेगा। तो यहाँ लिख सकते हैं अत्यधिक विलेय होता है परंतु, परंतु अध्रुवीय, अध्रुवीय विलायकों में कैसा होता है, अविलेय होता है। अध्रुवीय विलायकों में अविलेय होता है, ठीक है। अध्रुवीय विलायकों में नहीं घुलता, लेकिन किसमें घुल जाएगा, ध्रुवीय विलायक जो होते हैं उनमें घुल जाता है। तीसरा इसका गुण क्या देखते हैं, इसका बॉइलिंग पॉइंट, इसका जो क्वथनांक है वो कितना है, 290 डिग्री सेंटीग्रेड। तो तीसरा इसका भौतिक गुण क्या है कि इसका क्वथनांक कितना होता है, इसका क्वथनांक है 100, कितना है इसका क्वथनांक, 290, सॉरी 100 नहीं, 290 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, यानी कि इसका क्वथनांक बहुत हाई है, बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई है। 290 डिग्री सेंटीग्रेड पर जाकर ये बॉयल होता है, यानी कि काफ़ी स्टेबल कंपाउंड है tri hydric alcohol. तो ये थी इसके कुछ भौतिक गुण। अब हम देखते हैं इसके कुछ रासायनिक गुण कि कैसी कैसी रासायनिक अभिक्रिया देता है ये। तो अब हम देखेंगे इसके रासायनिक गुण, क्या क्या रासायनिक गुण हैं इसमें वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी रिएक्शन कराएंगे जो हमने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में भी कराई थी, जो हमने डाईहाइड्रिक अल्कोहल में भी कराई थी, और जो हम यहाँ ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल में भी कराने वाले हैं। तो कौन सी है वो रिएक्शन, बहुत बहुत बार कर ली आपने, किसके साथ, याद हो तो सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया, साथ अभिक्रिया। ये हम मोनोहाइड्रिक अल्कोहल से करते आ रहे हैं, याद है ना आपको? मैंने बताया था जो अल्कोहल होते हैं, जैसे ये है आर ओ एच, ये दो तरह की रिएक्शंस देते हैं। एक तो वो होती हैं जिनमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड क्लीव होता है और यहाँ से क्या मिलता है, ओ माइनस और क्या मिलता है, एच प्लस। इस तरह की रिएक्शंस होती हैं जो ये प्रदर्शित करती हैं कि अल्कोहल एक क्या होता है, एक दुर्बल अम्ल होता है। इसमें दुर्बल अम्लीय व्यवहार पाया जाता है क्योंकि ये क्या दे रहा है, एच प्लस दे रहा है। तो ये प्रबल अम्ल नहीं है, कैसा होता है, दुर्बल अम्ल होता है। तो ऐसी रिएक्शन बताई थी और बताया था कि क्या एविडेंस है वही कि ये दुर्बल अम्ल है। तो एविडेंस में हमने एक रिएक्शन कराई थी किसके साथ, सोडियम धातु के साथ। सोडियम, पोटेशियम, ये सभी क्या है, सक्रिय धातु हैं। तो जब भी हम अल्कोहल को सोडियम या पोटेशियम धातुओं के साथ क्या कहते हैं अभिक्रिया कराते हैं तो वहाँ से क्या निकलती है, एच टू गैस निकलती है और क्या बनता है, ओ माइनस। और यहाँ पर अगर हमने सोडियम लिया है तो क्या बन जाएगा, ओ माइनस और एन ए प्लस। इसका मतलब इसने क्या त्यागा है, एच प्लस को त्यागा है और एच प्लस को त्यागा है, इसका मतलब ये कैसा अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित करता है। तो ये जो रिएक्शंस होती हैं ये बताती हैं कि अल्कोहल में जो O H group, O H bond है वो क्लीव होता है और वो अम्लीय, दुर्बल अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित करता है। इसलिए हमने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में भी कराई थी, ट्राई डाईहाइड्रिक में भी कराई थी और अब हम ट्राईहाइड्रिक में भी कराएंगे। और याद हो आप लोगों को तो मैंने मोनोहाइड्रिक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की थी। तो हमारे पास ये है C H two O H, C H O H और है हमारे पास C H two O H. Trihydric alcohol है, मैंने धातु लिया है सोडियम के साथ और ये जो रिएक्शंस हैं बहुत हाई टेम्परेचर पर होती हैं। याद होगा ना आपको डाईहाइड्रिक अल्कोहल में पहले स्टेप में एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप से एक एच टू निकलेगा, यानी ये वाला रिएक्ट करेगा, फिर ये करेगा, फिर ये करेगा, तो तीन बार रिएक्शन होगी, है ना, ऐसा कुछ होता है। लेकिन यहाँ पर हाँ एक चीज़ मैं बताना भूल गई, वो आप पहले उसको ध्यान रखिए, पहले वो सीखिए। ये है, फिर हम रिएक्शन देखते हैं, C H two O H, C H O H, C H two O H, ये है हमारे पास ग्लिसरॉल। तो यहाँ पर दो तरह के हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं, दो तरह के। ये वाला ग्रुप कैसा है, C H two O H है, कैसा है, वन डिग्री। ये वाला भी कैसा है, वन डिग्री। और ये वाला ग्रुप कैसा है, ये है टू डिग्री, है ना। तो इसमें जो ग्लिसरॉल है इसके अंदर दो तो वन डिग्री ग्रुप अल्कोहल होते हैं, यानी वन डिग्री ग्रुप होते हैं, और एक होता है टू डिग्री। और अगर आपको याद हो, मैंने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में बहुत क्लियरली बताया था और बहुत बार बताया था कि क्या अल्कोहल्स की रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होता है। सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होता है, methanol, C H three O H. ये बताया था जितने भी अल्कोहल है उनमें सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, मीथेनॉल। फिर बताया था वन डिग्री अल्कोहल, फिर होते टू डिग्री, फिर होते थ्री डिग्री। यानी कि जो हमारे तीन डिग्री के अल्कोहल होते हैं, थ्री डिग्री अल्कोहल, वो बिल्कुल ही कम रिएक्ट करते हैं, यानी बहुत कम रिएक्टिविटी होती है। और सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी होती है मीथेनॉल। अगर मीथेनॉल नहीं है तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा, वन डिग्री और उससे कम कौन होगा? टू डिग्री। तो यहाँ पर कौन कौन से ग्रुप हैं? दो तो वन डिग्री हैं और एक एक क्या है? टू डिग्री। तो इसका मतलब रिएक्टिविटी की बात की जाए तो वन डिग्री अल्कोहल क्या होते हैं? ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। तो वन डिग्री अल्कोहल क्या होते हैं? ज़्यादा अभिक्रियाशील होते हैं। ये तो मैं मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में ही बता चुकी हूँ। और ये जो टू डिग्री अल्कोहल है, यानी ये वाला जो ग्रुप होगा, ये कैसा होगा? कम क्रियाशील। कैसा होगा? कम क्रियाशील। One degree alcohol two degree से ज़्यादा क्रियाशील होते हैं। तो ये वाले जो दो ग्रुप हैं, ये बहुत ज़्यादा क्रियाशील होंगे, यानी सबसे पहले रिएक्शन ये करेंगे, फिर ये वाला जो ग्रुप है, ये बहुत कम क्रियाशील है तो ये रिएक्शन या तो करेगा ही नहीं, या तो फिर करेगा तो बहुत कम करेगा। तो समझ में आई ये बात बतानी थी। तो ये दोनों, और इसको हम नामकरण करना हो जब जब हम प्रोडक्ट बनेगा उसका नामकरण भी करेंगे तो उसके लिए आपको आसानी हो। ये दोनों तो सेम है, वन डिग्री वन डिग्री, तो मैं कह सकती हूँ अगर ये अल्फा कार्बन है तो ये अल्फा प्राइम है, दोनों सेम है, लेकिन ये टू डिग्री है, ये अलग है, तो इस कार्बन को बोला जाता है बीटा। तो ये जो कार्बन है, पहला कार्बन इसको बोलते हैं अल्फा, ये भी बिल्कुल सेम है लास्ट वाला कार्बन, तो इसको बोलते हैं अल्फा प्राइम, और ये वाला कार्बन अलग है, टू डिग्री है, तो इसको बोलते हैं बीटा। तो इस तरह से हम इसका नोमेनक्लेचर में हम यूज करेंगे, ठीक है, ये आपको बता दिया मैंने। अब हम देखते हैं रिएक्शन। तो जैसा कि मैंने बताया, ये जो रिएक्शन होंगी ये कैसे टेम्परेचर पर होंगी? हाई टेम्परेचर पर होंगी। हाई टेम्परेचर क्यों रखते हैं? क्योंकि मान लो पहला जो सोडियम रिएक्ट करेगा, OH बॉन्ड को तोड़ेगा, वो किस पर होगा? नॉर्मल टेम्परेचर, यानी कि एक जो फिक्स टेम्परेचर है उस पर। लेकिन जब दूसरा रिएक्शन होगा दूसरे मॉलिक्यूल पर होगा, तब टेम्परेचर और बढ़ाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर हमने लिया है रूम टेम्परेचर रखते हैं, सबसे पहले हम सोडियम के साथ अभिक्रिया कराएंगे। सबसे पहले तो रखा room temperature R T, room temperature लगभग कितना? 298 केल्विन। हम जानते हैं रूम टेम्परेचर हम कितना लेते हैं, 298 केल्विन लेते हैं। रूम टेम्परेचर रखा 25 डिग्री सेंटीग्रेड में लिखूं तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड, केल्विन में लिखूं तो 298 केल्विन। तो रूम टेम्परेचर पर रिएक्शन हुई। जब हम रूम टेम्परेचर पर सोडियम धातु के साथ इसका रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, केवल किसी एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर रिएक्शन होगी। कौन से? तीन तीन है, ये तो रिएक्टिव है ही नहीं, अभी अभी देखा ये तो बहुत कम रिएक्टिव है, तो इस पर तो होगी नहीं, या तो इस पर होगी या इस पर होगी। तो दोनों सेम है, इन दोनों में से किसी एक ग्रुप पर रिएक्शन कर सकता है। तो मान लो इस वाले रिएक्शन, इस वाले हाइड्रोक्सिल पर की और यहाँ से क्या निकाल दी, H2 gas बाहर निकाल दी, हाफ H2। यहाँ से क्या हुआ, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटा, क्या निकला यहाँ से, H plus निकला। सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दिया तो H plus ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके H2 gas बनाई, वो भी कैसी, हाफ H2। तो यहाँ से हमें क्या मिला, सोडियम Na plus और O minus. तो यहाँ से क्या बनेगा, C H two O minus Na plus, बाकी एज it is रहेगा।
ये बना, अभी केवल एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर रिएक्शन हुई है रूम टेम्परेचर पर, ठीक है। कैसे हुआ, यहाँ से हम जानते हैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड एसिडिक होता है, तो यहाँ से क्या निकलेगा, H प्लस निकलेगा। H प्लस निकला, यहाँ से बाहर क्या निकला, H प्लस, और क्या बनेगा, O माइनस, और यहाँ पर वो निकलेगा H प्लस. फिर क्या होगा, सोडियम है, मेटल है, मेटल का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन देना, तो Na क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन देगा और किसमें चेंज हो जाएगा, Na प्लस. सोडियम क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन देगा, ये क्या करेगा, माइनस करेगा एक इलेक्ट्रॉन, और किसमें चेंज हो जाएगा, Na प्लस. और इस इलेक्ट्रॉन को कौन ले लेगा, H प्लस ले लेगा। H प्लस क्या करेगा, जो सोडियम से इलेक्ट्रॉन निकला है उसे ले लेगा और किसमें चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा H2 में, one by two H two, क्योंकि एक H मॉलिक्यूल निकला है इसलिए इसको बोलेंगे हाफ H2 गैस. और इस तरह से H2 गैस हमारी जो है वो बाहर निकल जाएगी और क्या बन जाएगा, O minus N A plus. क्या बन गया, सोडियम इथॉक्साइड जैसा कुछ बनाया ना, आपको पता याद होगा हमने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में बनाए थे, वहाँ क्या बन रहा था, इथॉक्साइड बन रहा था, जिसको बोलते हैं हम इथॉक्साइड। किसका निर्माण होता है यहाँ पर भी, इथॉक्साइड। तो इसका नाम हम कैसे दे सकते हैं, ग्लिसरॉल लिया है, क्या लिया है हमने, ग्लिसरॉल लिया है, तो इसको हम नाम दे सकते हैं अल्फा मोनोसोडियम। ये वाले कार्बन को हमने क्या नाम दिया था, अल्फा, इसीलिए मैंने नामकरण कर दिया है पहले ही। अल्फा कितने सोडियम है, एक है, तो मोनो सोडियम, ठीक है, अल्फा मोनो सोडियम। और कौन सा आयन है, कौन सा लिया था, ग्लिसरॉल ए, ग्लिसरॉल लिया था हमने, और इस पर नेगेटिव चार्ज आ गया तो क्या हो जाएगा, एट जुड़ जाएगा, तो ये नाम हो जाएगा इसका ग्लिसरोलेट, अल्फा मोनोसोडियम ग्लिसरोलेट। क्या बन गया, ग्लिसरोलेट बन गया। अब क्या करेंगे हम, दोबारा इसकी सोडियम धातु के साथ रिएक्शन कराएँगे, लेकिन इस बार हमको टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। 373 केल्विन, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का हमने टेम्परेचर बढ़ा दिया, ठीक है। तो क्या होगा, अब इन दोनों में से किसमें से एच, हाइड्रो, हाइड्रोजन गैस बाहर निकलेगी, किसमें से, ये वाले ग्रुप में से, क्योंकि ये वाला तो क्रियाशील है नहीं, कौन ज्यादा क्रियाशील होता है, 1 डिग्री। तो अब इस वाले हाइड्रोक्सिल ग्रुप से H प्लस निकलेगा, सोडियम से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और वो क्या बना लेगा, H2 गैस बना लेगा, और ये बाहर निकल जाएगी। हाफ H2 गैस क्या होगी, बाहर निकल जाएगी, और यहाँ पर फिर से क्या बन जाएगा, एक तो बनाया हुआ ही है C H two O minus N A plus, इस पर तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, और एक बन जाएगा हमारे पास C H two O minus N A plus. क्या बन गया, O minus N A plus. तो इस तरह से हमारे पास क्या बन गया, इसको हम बोल सकते हैं क्या है ये, अल्फा पोजीशन पर भी है और अल्फा प्राइम पोजीशन पर सोडियम आ गया है, तो इसका नामकरण हम कैसे कर सकते हैं, अल्फा अल्फा प्राइम डाई सोडियम। अब तो दो दो सोडियम आ गए, डाई सोडियम ग्लिसरोलेट। क्या बनेगा ये? Alpha alpha prime di sodium glycerolate बन गया। ये वाला रिएक्ट नहीं करेगा हाइड्रोक्सिल ग्रुप, क्योंकि अभी अभी मैंने बताया क्योंकि ये बहुत कम क्रियाशील होता है इसलिए रिएक्ट नहीं करेगा। वन डिग्री अल्कोहल ज़्यादा क्रियाशील होते हैं इसलिए वो रिएक्ट कर गए। और हमने टेम्परेचर क्यों बढ़ाना पड़ा ये मैं डाईहाइड्रिक अल्कोहल में भी बता चुकी हूँ कि क्या होता है, रूम टेम्परेचर पर किसी एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ रिएक्शन होती है। अगर हमारे मॉलिक्यूल में एक से ज़्यादा हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं तो किसी एक दिए हुए टेम्परेचर पर केवल एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप रिएक्ट करेगा। उसके बाद अगर हमको दूसरे हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर रिएक्शन करानी है तो टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि जो बचे हुए हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं उनकी जो अभिक्रियाशीलता है, रिएक्टिविटी है, वो कम हो जाती है और कम हो जाती है इसलिए हमको टेम्परेचर बढ़ाना पड़ता है उनके बॉन्डों को तोड़ने के लिए। इसलिए हमें जब दूसरे हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर रिएक्शन कराई तो हमने टेम्परेचर को बढ़ाया था। ये मैंने डाईहाइड्रिक अल्कोहल में भी आपको बताया है, जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे रिएक्शंस देखते हैं। ठीक है, अगली रिएक्शन देखते हैं, मिटा देती हूँ मैंने। जो दूसरी रिएक्शन है वो है, जो दूसरी रिएक्शन होगी वो है PCl3 या PCl5 के साथ अभिक्रिया। PCl3 और PCl5 के साथ, जब हम PCl3 और PCl5 के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो ये FGT reaction होती है। कौन सी होती है? FGT। F का मतलब फंक्शनल ग्रुप ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि जो हमारा फंक्शनल ग्रुप है उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा, यानी एक फंक्शनल ग्रुप से दूसरा फंक्शनल ग्रुप बन जाएगा। तो हमारे पास क्या है, ये है हमारे पास C H two O H, C H O H, C H two O H. जब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे पी सी एल थ्री के साथ या पी सी एल फाइव के साथ, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, क्लोरीन मिलेगा। यहाँ पर हम जानते हैं क्या मिलेगा हमें, क्लोरीन मिलेगा। पी सी एल थ्री है या पी सी एल फाइव है तो यहाँ से सी एल माइनस निकलेगा और वो सी एल माइनस किस पर रिएक्शन कर देगा, तो सी एल माइनस क्या कर देगा, इस ओ एच ग्रुप को प्रतिस्थापित कर देगा और उसकी जगह खुद आ जाएगा। ओ एच ग्रुप को प्रतिस्थापित कर देगा और उसकी जगह क्या आ जाएगा, खुद आ जाएगा। तो क्या होगा, ओ एच की जगह पर एक नया फंक्शनल ग्रुप आ जाएगा जो कि है क्लोरीन। तो दोनों के साथ रिएक्शन सेम ही होगी, यहाँ एक एक करके ले लेते हैं, पहले पी सी एल थ्री के साथ कराते हैं फिर पी सी एल फाइव के साथ कराएंगे। ये रिएक्शन तो आप लोगों ने ट्वेल्थ में बहुत की होंगी, याद है नहीं पता नहीं, ट्वेल्थ में फर्स्ट ईयर में भी की होंगी अगर, और अब दोबारा बी एस सी सेकेंड ईयर में आकर कर रहे हो। ट्वेल्थ में जब एल्कोहल्स पढ़ेंगे वहाँ तो डेफिनेटली की होंगी पी सी एल थ्री के साथ। तो यहाँ पर क्या होगा, ये तीनों हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रतिस्थापित हो जाएंगे, C H two O H, C H O H और यह है C H two O, sorry ओ एच हट जाएगा, यहाँ पर कौन आ जाएगा, सी एल आ जाएगा, और ये C H two C L plus क्या बनेगा, H three P O three. ये रिएक्शन मैंने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में पूरे मैकेनिज्म के साथ एक्सप्लेन की है। ये वाली रिएक्शन मैंने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में पूरे मैकेनिज्म के साथ एक्सप्लेन की है। वैसे बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैडम मैकेनिज्म साथ में कराया करो, भाई इतना मेहनत तुम नहीं कर सकते हो, मतलब इतने आलसी हो गए हो तुम लोग कि थोड़ी सी मेहनत तुम नहीं कर सकते हो। मैंने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में एक एक रिएक्शन जो कराई है उसका एक एक रिएक्शन का मैकेनिज्म कराया है, ठीक है। और जो रिएक्शन मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में नहीं कराई, डाईहाइड्रिक अल्कोहल में उनका मैकेनिज्म मैंने कराया है। याद हो आप लोगों को, देखा हो पिछली वीडियोस, तो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है, अल्कोहल की रिएक्शन तो सेम ही होंगी, तो सभी अल्कोहल सेम रिएक्ट करते हैं, तो उनकी मैकेनिज्म मैंने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में करा दी। अगर डाईहाइड्रिक अल्कोहल में कुछ एक आध अलग रिएक्शंस थी उनका मैकेनिज्म मैंने कराया है, क्योंकि उनका मैकेनिज्म मैंने मोनोहाइड्रिक में नहीं कराया था। लेकिन जिनका रिएक्शन, जिनका मैकेनिज्म मोनोहाइड्रिक में करा दिया उनको मैंने दोबारा से मैकेनिज्म में नहीं घुसी, क्योंकि मेरा भी टाइम बर्बाद होगा, तुम लोगों का भी टाइम बर्बाद होगा। एक तरफ तो तुम लोग कहते हो कि जल्दी सिलेबस कराओ, टाइम कम है, और फिर कहते हो एक एक मैकेनिज्म को एक्सप्लेन कराओ। अरे भाई तुम एक एक मैकेनिज्म को कराऊँगी ना तो ये जो खत्म होने वाला है ना लेक्चर, अभी पाँच छः लेक्चर और खिंच जाएगा, क्योंकि तुम मुझे क्या करोगे, जो पीछे मैं मैकेनिज्म करा चुकी हूँ बार बार रिपीट कराओगे, और इतनी मेहनत तुमसे कुछ होती ही नहीं है। तुम्हें तो बस सारी खीर पकी हुई चाहिए, तुमको इतना तो है नहीं, पकी हुई भी चाहिए, साथ में ये भी चाहिए कि कोई तुम्हारे मुँह में आके खिला भी दे, है ना। खुद से नहीं कुछ कर सकते हो भाई, तुमको सब कुछ कराया जा रहा है तो थोड़ा सा तो खुद से कर लो। मैकेनिज्म पीछे करा चुकी हूँ, वहाँ से रिवाइज कर लो एक बार फिर से मैकेनिज्म देखना है तो। बार बार मेरा टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो और अपना भी टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो। मैकेनिज्म तो एक बार करा चुकी हूँ, मैकेनिज्म तो वही रहेगा, बदलेगा तो नहीं, तो उसको वहाँ से कॉपी कर लो। लेकिन नहीं, आप लोगों को तो जल्दी भी है और मैकेनिज्म में भी घुसना है हर किसी के। फिर भी मैं बता देती हूँ कैसे होता है ये। ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर होंगे। P C L three H के पास एक खाली ऑर्बिटल होती है, तो क्या होगा, ये इस पर अटैक करेगा। यहाँ दिखा देती हूँ मैकेनिज्म कैसे होगा। ये अटैक करेगा पी सी एल थ्री पर, ये ऐसे लिख दूं मैं C L C L C L, और यहाँ से एक सी एल बाहर निकल जाएगा, सी एल माइनस क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। ये क्या बनाएगा, सी एच टू ओ, यहाँ पर एच है और पी सी एल टू बनाएगा, ओ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, बाकी का मैं ऐसे ही रख दे C H O H C H two O H. क्या होगा, ओ एच एक बेकार लीविंग ग्रुप था, ओ एच क्या था, एक बेकार लीविंग ग्रुप था, तो क्या होगा, जैसे ही ओ एच ने इस पर अटैक किया, अब ये क्या बन गया, एक गुड लीविंग ग्रुप बन गया, एक अच्छा लीविंग ग्रुप बन गया। यहाँ से हमारे पास क्या बाहर निकला था, सी एल माइनस बाहर निकला था, सी एल माइनस आएगा और पीछे से अटैक कर देगा और ये बाहर निकल जाएगा। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, हमारे पास बन जाएगा C H two C L, C H O H और सी एच टू ओ एच। और इसी तरह से ये रिएक्शन आगे स्टेप्स में होगी, यानी इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर भी होगी, इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर भी होगी, और फाइनली हमको क्या मिल जाएगा, C H two C L, C H, C H C L और C H two C L. तो सारे के सारे ओ एच ग्रुप प्रतिस्थापित हो जाएंगे इसी तरह से। सेम यहाँ से क्या बाहर निकलेगा, यहाँ से बाहर निकलेगा P C L two O H, ये बाहर निकल जाएगा यहाँ से P C L two O H. और एंड में क्या होगा, इसकी भी रिएक्शन हो जाएगी। अभी यहाँ पर कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप बचे हुए हैं, सॉरी अब ये बना, अब यहाँ पर कितने सी एल टू ग्रुप बचे हुए हैं, दो सी एल टू ग्रुप और बचे हुए हैं, दो सी एल और बचे हुए हैं। तो दूसरा वाला जो ऑक्सीजन है फिर से इस पर अभिक्रिया कर देगा, एक सी एल बाहर निकल जाएगा, ठीक है। फिर, फिर से वापस बाहर क्या निकलेगा, समझ में आ रहा है ना, पूरा मैकेनिज्म कराऊं क्योंकि तुम लोगों को भाई खुद तो कुछ होता नहीं है, मैं ही करा देती हूँ, तुम लोग को तो कुछ करते ही नहीं हो, फिर पीछे से रिवीजन तुम लोगों से होगा नहीं। ये तो लीस्ट रिएक्टिव है, ये तो सबसे एंड में रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करूं, इसने अटैक किया, यहाँ से सी एल बाहर निकला, फिर से सी एल माइनस बाहर निकला, क्या बनेगा, C H two C L ये बन ही चुका है, सी एच ओ एच ये बन चुका है, फिर आएगा C H two O P. अब कितने सी एल बचे हुए हैं, एक सी एल बचा हुआ है, एक ओ एच इस पर लगा हुआ है, और ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब ये एक गुड लीविंग ग्रुप बन गया, सी एल माइनस यहाँ से अटैक करेगा और ये बाहर निकल जाएगा, ये बाहर निकल जाएगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा C H two C L, C H O H और ये बन जाएगा सी एच टू, फिर से सी एल बन गया, बाहर क्या निकला, बाहर निकला हमारे पास P O H O H, और अभी भी इस पर एक सी एल बचा हुआ है, तो बचा हुआ हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वो भी अटैक कर देगा, ये सी एल भी बाहर निकल जाएगा, क्या बन जाएगा, C H two C L, C H O P O H और ओ एच, और यहाँ पर ओ एच जुड़ा हुआ है पॉजिटिव चार्ज, और ये है C H two C L. फिर जहाँ से जो सी एल माइनस बाहर निकला हुआ है वो पीछे से अटैक कर देगा और ये भी बाहर निकल जाएगा, तो क्या बनेगा हमारे पास, C H two C L, C H C L, C H two C L plus, plus H three P O three ये बना, ठीक है, plus H three P O three बना। तो इस तरह से ये मैकेनिज्म हुआ पूरा, ठीक है, मिल गया मैकेनिज्म पूरा। अब मैं क्या करूंगी, सारे रिएक्शन का मैकेनिज्म दोबारा एक्सप्लेन करूंगी। कुछ नया मैकेनिज्म मिला गया आप लोगों को यहाँ पर, कोई नया मैकेनिज्म मिला नहीं ना, यही मैकेनिज्म मैंने मोनोहाइड्रिक में बाकायदा एक्सप्लेन किया था ना पूरा, इसी तरह से कि बोलाया था मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में एक ही हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है, इसलिए तीन मॉलिक्यूल रिएक्ट करते हैं एक पीसीएल थ्री के साथ। नोट करो जल्दी, आगे चलते हैं, ठीक है। ये रिएक्शन हुआ इस तरह से। अब हम बाकी के रिएक्शंस देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, इस लेक्चर के लिए इतना ही, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।